तो आज इस लेक्चर में हम आगे का टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो हमने लास्ट लेक्चर में सीखा था Average Velocity और एवरेज स्पीड। टॉपिक का नाम था Average Velocity, जिसको हम क्या कहते हैं, औसत चाल, सॉरी औसत रफ्तार। ठीक है, दूसरा टॉपिक है हमारा, मतलब दूसरी हमने देखे थे, दूसरा हमने जो डेफिनेशन कल देखे थे एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड क्या होती है, इसको हम कहते हैं औसत चाल। ओके, ये औसत चाल क्या होती है, जो एवरेज स्पीड हमने बोले थे जिसको। और एवरेज क्या होता है, लास्ट लेक्चर में हमने इसको डिटेल में समझे भी थे। आज हमारा इसके बाद का नेक्स्ट डेफिनेशन है। आज हम ये टॉपिक को कंप्लीट कर देंगे डेफिनेशंस को। इसमें हम सीखेंगे एक्सेलरेशन और एवरेज एक्सेलरेशन होता है और इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। पहले तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस स्पीड के बारे में, यानी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होती है वो ये बताता हूँ। जैसे मैंने आप लोगों को एग्जांपल दिया था कल कि अगर हम एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं, मतलब अगर हम मुकाम ए से मुकाम बी पर जा रहे हैं और मुकाम ए से मुकाम बी पर जाने के लिए हमें कुछ यहाँ पर टाइम लगेगा। जैसे हमने कल समझा था इसको 10 किलोमीटर पर आवर हमने बोला, 10 किलोमीटर बोला था, और इसको अपने को लग रहा है टाइम 2 घंटे। तो ये तो समझ में आ गया है कि Average Velocity जो होती है इसकी, तो वो कैसे निकाले थे अपन ने, 10/2 बराबर 5 किलोमीटर पर आवर, ये समझ में आया था कल। लेकिन सवाल हमने ये भी देखे थे कि भाई अगर अपन ए से बी जा रहे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है हमेशा कि ऐसा ही होगा कि हम 5 की स्पीड से ही जाएंगे, पॉसिबल नहीं है। ठीक है, 5 अगर बहुत कम हो गया होगा तो हम 10 को बदल कर थोड़ा सा बढ़ा देते हैं इसको, और डिस्टेंस को मैं कर देता हूँ 60 किलोमीटर। मुकाम ए से बी हम जा रहे हैं, 60 किलोमीटर जा रहे हैं और उसके लिए अपने को लग रहा है टाइम 2 घंटे। तो अगर मेरा 60 यहाँ पर है, डिवाइड करूंगा तो मैं क्या होगी स्पीड, 30 की स्पीड होगी गाड़ी की। गाड़ी की स्पीड कितनी रहेगी अपनी, 30 की स्पीड रहेगी। लेकिन ये जो ज़ाब्ता कह रहा है कि हमारा जो मीटर है गाड़ी का वो हमेशा जो है उसका कांटा वो 30 के ऊपर ही रहेगा, ना इधर जाएगा इधर जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। रियलिटी ये नहीं कहती है। रियलिटी क्या कहती है कि हमारी स्पीड 30 की रह ही नहीं सकती है। क्यों नहीं रह सकती है? गाड़ी अपने को सीधी सीधे अपने ही लिए रास्ता खोल के रख दिया है लोगों ने, ऐसा थोड़ी है। ट्रैफिक है बीच में तो स्पीड की क्या होगी, ब्रेकर भी आएंगे, ट्रैफिक है, सारी चीज़ें, स्पीड बढ़ेगी भी घटेगी भी।
ऐसे में यहाँ पर तो हम क्या है, फिर ये एवरेज का काम तो नहीं पड़ रहा है, यहाँ पर ज़ाब्ता एवरेज का काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे के लिए हम क्या करते हैं, नया ज़ाब्ता जिसको हम कहते हैं इंस्टेंटेनियस, यानी किसी पर्टिकुलर कोई भी पॉइंट बीच में अगर है, जैसे मान लो यहाँ पर है सी, इस पॉइंट पर अगर वेलोसिटी निकालना है, रफ्तार निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? उसके लिए ये डेफिनेशन काम नहीं करती है। उसके लिए हमारे पास आती है दूसरी तारीफ जिसको हम कहते हैं इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस Velocity. क्या होती है इंस्टेंटेनियस Velocity? तो इसका मैं जाब्ता बता रहा हूं आपको, याद रखना अच्छे से। इसका जाब्ता होता है v bar is equal to formula. इसका फॉर्मूला क्या है अपने पास में, v bar is equal to delta sorry d x bar upon d t. यहाँ पर x जो है वही है जो हम लेते थे ना डिस्टेंस अपॉन टाइम, सेम वही है, लेकिन यहाँ पर क्या है, डेरिवेटिव की शक्ल में आए है। ये d by d t already हमने पढ़ चुके हैं डेरिवेटिव पहले, तो ये क्या है d x by d t. तो ये एग्जैक्ट डेफिनेशन है, किसकी डेफिनेशन है, इंस्टेंटेनियस Velocity की। इसी तरह इसरा के बारे में, एक्सेलरेशन के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। एक्सेलरेशन क्या होता है, तो एक्सेलरेशन इसको हम कह सकते हैं, इसके इंग्लिश में अगर डेफिनेशन बोले, rate of change of velocity. Acceleration क्या होता है, ये हो गई अपनी डेफिनेशन इस तरह की वेलोसिटी की। अब मैं एक्सेलरेशन बता देता हूँ आपको साथ ही साथ। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन को हम कहते हैं इसरा। क्या होता है एक्सेलरेशन, इसरा, इस चीज को समझते हैं। दो टाइप्स के एक्सेलरेशन है अपने पास में, एवरेज भी है और इंस्टेंटेनियस भी है। पहले हम बात करेंगे एवरेज की, तो पहले तो डेफिनेशन समझते हैं क्या होती है डेफिनेशन। दोनों ही तरीके से बताता हूँ डेफिनेशन, मैं जो बोल रहा हूं उसको अपने पास में नोट डाउन कर लेना। The rate of change of velocity with respect to time is called acceleration. क्या होती है? The rate of change of velocity with respect to time is called acceleration. तो एक्सेलरेशन को आप दो तरीके से, जैसे हमने बोला है, कैसे लिखेंगे उर्दू में, अगर इसकी तारीफ अगर बताना है तो कैसे बताएंगे? रफ्तार की तब्दीली की शरह को इसरा कहते हैं, ठीक है, रफ्तार की तब्दीली की शरह को इसरा कहते हैं। अभी यहां पर हम जो एक्सेलरेशन बताने वाले हैं, दो तरीके के एक्सेलरेशन लेंगे, एवरेज की भी बात करेंगे यानी औसत की भी बात करेंगे और इंस्टेंटेनियस की भी बात करेंगे, किसी भी इंस्टेंट के लिए अगर चाहिए। एवरेज की बात अगर करते हैं तो जाब्ता सीधा सीधा हो जाएगा, delta v bar by delta t bar, sorry delta t. ये वाला जो है इसे क्या कहते हैं, एवरेज, शॉर्ट में लिख रहा हूं एवीजी मतलब एवरेज, और इसका यहां पर लिखा हुआ मैंने एक्सेलरेशन, ओके, एवरेज एक्सेलरेशन। उसके बाद यहां पर आगे बढ़ते हैं तो ये हो गया एवरेज एक्सेलरेशन। दूसरा मैं बताता हूं आपको, a bar is equal to dv bar by d t. ये वाला एक्सेलरेशन कौन सा एक्सेलरेशन है, तो ये है इंस्टेंटेनियस, एक्सेलरेशन। ओके, ये वाला जो इंस्टेंटेनियस के बारे में बताया हूं ना, वैसे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी थी, वैसे इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा क्या है एक्सेलरेशन, किस तरीके से हम यहाँ पर ये कहते हैं। तो ये हुआ अपने पास में डेफिनेशन इसकी। अब बात करते हैं हम कि एक्सेलरेशन, जैसे लफ्जी तौर पर अगर एक्सेलरेशन के मीनिंग समझा जाए तो होता क्या है एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन के बाद हमने वैसे तीन हम अलग अलग तरीके से इसको समझ सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको बताता हूँ, एक्सेलरेशन आमतौर पर डेली लाइफ में हम एक्सेलरेशन कहाँ पर यूज करते हैं ये वर्ड। जैसे मैंने इससे पहले भी आप लोगों को एग्जाम्पल दिया हूँ कि अगर मान लीजिए हम चल रहे हैं या कोई व्यक्ति है जो चल रहा है, जैसे यहाँ पर मैं इस तरीके से चल रहा हूँ, जैसे मान लीजिए मैं इस तरीके से स्लो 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 चल रहा हूँ। अब मेरी जो स्पीड है वो कैसी स्पीड है, मुस्तकिल है, कांस्टेंट है, एक ही जैसी है, कम ज्यादा नहीं हो रही, एक जैसी हो रही है। अब यहाँ पर क्या होगा, कोई आकर मुझे धक्का देता है पीछे से, तो मेरी स्पीड जो है बढ़ जाएगी, मैं स्पीड से आगे चला जाऊंगा। मतलब मेरी स्पीड जो बढ़ी है वो कैसे बढ़ी है, किसी ने धक्का दिया तो धक्का देने के वजह से मैं आगे चला गया। मतलब क्या हुआ है, मेरी स्पीड में जो चेंज आया है, तब्दीली आई है, वो कैसे आई है, किसी के धक्का देने की वजह से। वो धक्का देना जो था ना, वही था इसरा। किसी ने फोर्स लगाया मुझ पर तो मुझ पर एक एक्सेलरेशन वहां पर लगा है, इसरा लगा है, जिसकी वजह से मेरी स्पीड बढ़ गई। तो यही होता है, जब रफ्तार की तब्दीली की शरह बढ़ जाए, यानी रफ्तार चेंज हो जाए, तो वहां पर आ जाता है इसरा। अब एक इसरा, इसरा वो होता है जो अगर मैं ऐसे चल रहा हूं तो पीछे से कोई दे रहा है तो स्पीड क्या होगी, बढ़ गई। एक होता है डिसेलरेशन, और कह सकते हैं रिटार्डेशन। रिटार्डेशन या डिसेलरेशन क्या होता है, ये भी इसरा ही है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। मतलब कोई इधर जा रहा है और उसको अपोजिट डायरेक्शन से फोर्स लग रही है, तो वो क्या करेगा, उसकी स्पीड को कम करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल एक कार है, स्लो स्लो बहुत स्लो स्लो इधर आ रही है, और दस लोग क्या कर रहे हैं, फिर उसको आगे से इधर की तरफ लौटने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसकी स्पीड क्या होगी, अब कम होना शुरू होगी। तो मतलब स्पीड में यहाँ पर भी क्या हुआ है, चेंज हुआ है, स्पीड ज्यादा से कम हुई है। तो यहाँ पर इस टाइप के एक्सेलरेशन को कहते हैं रिटार्डेशन। समझ में आया? अब इसके बाद एक और एक्सेलरेशन होता है, वो लेकिन अभी के लेक्चर में डिस्कस नहीं कर रहा हूं। ये जब मैं आपको सर्कुलर मोशन, दायरवी हरकत सिखाऊंगा ना, उस टाइम पर बताऊंगा क्या होता है एक्सेलरेशन, किस टाइप का असर, वो एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन करके हम कहते हैं उसको। वो अभी नहीं बताता हूं, जब हम ये टॉपिक को डिस्कस करेंगे आगे इस चैप्टर के अंदर, मोशन इन प्लेन के अंदर आगे अपने टॉपिक आएगा, तब मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है। अभी के लिए फिलहाल मैं यहाँ पर इसको खत्म करता हूँ, इसको नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करें।